Friends, welcome back our YouTube channel online study pointrun. आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लेक्चर ट्वेल्व के पार्ट टू में जानेंगे। जी हमारा जो वीडियो रहेगा जी हमारा लेक्चर जो है ट्वेल्व जो था उसका जो पार्ट टू है, क्योंकि आपको पता है हम कौन सी सीरीज चला रहे हैं, टॉप थर्टी क्वेश्चन सीरीज चला रहे हैं। इस चैप्टर को हम ज़्यादा जल्दी से जल्दी समाप्त करना चाहेंगे, क्योंकि जो है अब ये ये जो चैप्टर था वो काफ़ी जो है खिंच चुका है, काफ़ी दिन लग गए हैं। हम नेक्स्ट जो चैप्टर शुरू करना है अब हमें वो करना है इक्वेशन ऑफ the motion, यानी कि बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट है। अगला चैप्टर भी बहुत आता है एग्जाम में, तो इसको हम जल्दी से जल्दी जो है समाप्त करने की कोशिश करेंगे। अब जो नेक्स्ट में मतलब जो है हर वीडियो की थर्टी क्वेश्चंस कराने हैं, थर्टी प्लस क्वेश्चन, तो हम क्या है रोज़ जो है पर डे जो है आपको टेन प्लस क्वेश्चन देंगे, और जो सिंपल रहेगा उसको हम जो है डायरेक्ट सॉल्व करके आपको जो है इसी में प्रोवाइड करा देंगे। क्योंकि आपने वो पिछला वीडियो यदि आपने देखा होगा उसमें मैंने ओनली दो ही क्वेश्चन लगा पाए थे और उस वो भी हमारा एक घंटे का वीडियो बन गया था, यानी एक घंटे में दो घंटा, क्योंकि उसमें हमें एक्सप्लेन भी करना होता है। इसलिए जो क्वेश्चन सरल सिंपल रहेगा, जो मतलब उसी तरह का सवाल रहेगा, तो उसको हम जो है पहले से लगा कर दे देंगे, फिर आपको जो है एक्सप्लेनेशन कर देंगे कि ऐसा ऐसा है तो आप कर लिया करना, ठीक है। बाकी कोई भी दिक्कत हो तो आप हमसे जो है हमसे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं। देखिए इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने कहा था कि आपको बाउंड्री सरफेस की जो कंडीशंस होती है उसको हमेशा ध्यान रखना है, ये वाली, ठीक है। तो ये वाले मतलब आपको ध्यान रखना है, जब भी बाउंड्री सरफेस पर रिलेटेड सवाल आएगा तो आपको इसको ध्यान रखना है। और उसमें आपको बहुत पूछा जाता है नॉर्मल वेलोसिटी करके, तो उसके लिए ये वाला फॉर्मूला आपको ज़रूर ध्यान रखना है। ये एफ ऑफ एक्स डैश है, जिसको आप जो है ना, जैसे आपको ये समझ में ना आ रहा हो तो यहाँ पर आप जो है लिख लीजिएगा साइड में इसको ऐसे, क्या यहाँ पर जो डेल जो आपका रहता है ना ऑपरेटर, ये जो ऑपरेटर इसको जब हम एफ के साथ कराते तो इसका होता है हमारा क्या, वो आप लिख भी सकते हैं del F del X I K F, ठीक है। और फिर इस, इसमें क्या हो जाएगा del F del Y J K F, इसी प्रकार से हमारा आएगा क्या डेल एफ डेल जेड और फिर हमारा के कैप। इसका मतलब ये है यानी कि आपका जे जे आप निकाल ही चुकेंगे, जी आपको निकालना होगा, जे निकालना होगा। फिर इसकी मॉडुलस वैल्यू आपको फाइंड करनी है। मॉडुलस आप जानते हैं ना सबका क्या होता है, आई के गुणांक का स्क्वायर, जे के गुणांक का स्क्वायर और के के मतलब गुणांक का स्क्वायर, वही हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। जी यहाँ पर एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसका पार्शियल डिफरेंशिएशन किया गया है एक्स के सापेक्ष एफ का। इसी प्रकार से एफ वाई और देखो डैश लगा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रकार से जी ध्यान रखना है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट है surface orthogonal to stream line. जब भी आपको ऐसा लिख करके आ जाए तो समझ लेना है आपको ये वाला इक्वेशंस को है यूज करना है। ये हो गया। और फिर एक और आपको ध्यान रखना है, वो क्या रखना है आपको, जब भी हमने इसके प्रीवियस वीडियो बताया था रोटेशनल इररोटेशनल पे जो कंडीशंस बनती है वो वाली कंडीशंस भी आपको ध्यान में रखना है। उस Questions को भी मैंने लिए कि कैसे हम जो रोटेशनल या इररोटेशनल कैसे हम किसी भी दी गई इक्वेशंस को चेक करते हैं या दी, दिए हुए मानों को चेक करते हैं, तो उस पर भी आधारित हमने जो है इसी क्वेश्चन में वीडियो मतलब जो Questions लेकर आए हैं, ठीक है। आइए देखते हैं क्वेश्चन। इसके प्रीवियस वीडियो में हमने टू Questions कर लिए थे। अब हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है क्या, समझिएगा क्या है आपको गिवन। ये चूंकि मैं उसी में पढ़ा रहा था लेकिन वो वीडियो जो है आधा मतलब कर पाया था वो कट गया था, यानी यही तो रहता है कि कोई Questions कराते हैं फिर वो कट कट हो जाता है तो हमें दोबारा से करना पड़ता है ना। देखिए u बराबर हमारा ये है और v बराबर ये है और w बराबर जीरो है, जहां r denotes distance from z x से, तो z axis से क्या है, दूरी है, ठीक है। जब z axis से दूरी है, बिल्कुल z axis से दूरी होगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए w बराबर जीरो दिया तो इसका मतलब r का मतलब क्या है हमारा x square plus y square और प्लस जेड स्क्वायर चूँकि जीरो है तो x square plus y square आप मान सकते हैं, ठीक है, ठीक है, समझ गए। जेड अक्ष से कहा है ना, अब चूंकि अब जिस अक्ष से कहते हैं तो जो वो वाला अक्ष होता है वो जीरो होता है, बाकी अन्य अपने जो है वे होते हैं, है कि नहीं है। लेकिन खैर उसकी कोई बात नहीं, यहाँ पर देखिए समझिए कैसे क्या करना है, वो तो हमारे कट जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसको सॉल्यूशन करते हैं, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा Questions जो है इसी वीडियो में हम जो है लगाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें जो गिवन है, हमने जैसा तरीका बताया वैसा ही आपको करना है। गिवन डेट आपको जो तो दिया गया है वहाँ पर वो लिखेंगे, ठीक है। गिवन डेट क्या दिया गया है, u बराबर माइनस का सी why are square, ठीक है। अब देखो इसमें ऑर्थोगोनल टू स्ट्रीम लाइन, यानी कि हमारा जो हमने नीचे बताया था नीचे को जे वाला, यानी हमें जे को जे वाला जो है लगना है, क्या u d x v d y, इस प्रकार से जे। लेकिन उससे पहले हमें पॉसिबल फ्लड भी आपको इसमें दिखाना पड़ेगा। क्या दिखाना पड़ेगा, पॉसिबिलिटी फ्लड की, ठीक है। यहाँ पर देखिए वैसे ऑर्थोगोनल उसमें क्या था, surface which are orthogonal to stream line, तो ठीक है, तो या तो आप ऐसे लगा दीजिए, ठीक है, लेकिन उससे पहले आपको फ्लड की पॉसिबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा Questions में चेक करनी होती है, क्या ये फ्लड को शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। यदि नहीं करेगा फिर हमारी जो है जो एक क्वेश्चन से कह रहा वो जो निकालने के लिए surface orthogonal to stream line फिर नहीं आप निकाल पाएंगे, यानी सबसे पहले हमें पॉसिबिलिटी फाइंड करनी पड़ेगी। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आपको क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी, उसमें आपको ज़रूरत पड़ेगी, पहले तो आप वैल्यू लिख लेंगे, v बराबर दिया गया है सी स्क्वायर एक्स डिवाइड में आर स्क्वायर और डब्लू बराबर दिया है जीरो। अब इसका आपको डिफ्रेंसिएशन कर देना है एक्स के सापेक्ष। क्या कर देना है, डिफ्रेंसिएशन करेंगे एक्स के सापेक्ष। तो करिए एक्स के सापेक्ष कैसे होगा, तो वो आपको यहाँ पर करना है, ठीक है, ठीक है, करिए, करेंगे यहाँ पर तो क्या बनेगा, del u करिए डेल यू डेल एक्स, क्योंकि इसकी आवश्यकता पड़ेगी ना आपको। तो यहाँ तो वाई जो कांस्टेंट मानकर चलेंगे, इसका भर होगा क्योंकि आर हमारा एक्स पे भी डिपेंड कर रहा है, वाई पर डिपेंड कर रहा है। चूँकि ये जेड एक्स है इसलिए जेड बराबर क्या होगा, हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर सी स्क्वायर, ठीक है, वाई हमारा ये ज्यों का त्यों रहेगा। अब ये ऊपर जाएगा फिर उसकी पावर बाहर निकल आएगी, यानी माइनस टू कैसा हो जाएगा हमारा, बाहर हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। और फिर हमारा जब ये बाहर हो जाएगा तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, यहाँ से ये हो जाएगा, फिर बटे में हमारी देख सकती है बाहर चली जाएगी तो इधर आर की पावर कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, तीन पावर हो जाएगी। ऐसे है, देखो हमने ऐसे किया, आपको मैं बिल्कुल स्पष्ट करके बता दे रहा हूँ। आप जानते हैं आर को आप ऊपर ले जाएंगे तो आर की पावर माइनस दो बनेगा। अब इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो ये पावर यहाँ आएगी तो मतलब माइनस का टू बन जाएगा। क्या बन जाएगा, माइनस का टू बन जाएगा। और यहाँ पर आप जैसे ही करेंगे तो आर की पावर माइनस दो माइनस वन बन जाएगा। यही तो होता है, मतलब जो कंडीशंस होती है कि नहीं, मतलब एक पावर कम हो जाती है तो आर की पावर माइनस तीन हम नीचे ले आए तो ये बन गया। अब चूंकि हमारा जो आर डिपेंड कर रहा है वो हमारा किस किस पर डिपेंड कर रहा है, एक्स पर भी डिपेंड कर रहा है, वाई पर, जेड पर। तो बाकी तो चूंकि हम तो एक्स के पर डिपेंड कर रहा है यार, इसलिए यहाँ पर हमारा डेल आर और डेल एक्स अभी और आएगा, है ना। और इसकी वैल्यू इसके प्रीवियस वीडियो हमने बहुत बार निकलवा दी है, लेकिन यहाँ पर भी हम जो है निकलवा देंगे। यानी आर स्क्वायर बराबर आप क्या जानते हैं, यहाँ पर जानते हैं एक्स स्क्वायर दिया है जी आपको वाई स्क्वायर, ठीक है। अब जेड यहाँ पर जीरो हो जाएगा क्योंकि उसने जेड डिस्टेंस में दूरी कह दी है, ठीक है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे, ठीक है। करेंगे डिफ्रेंसिएशन तो यहाँ से आप क्या आ जाएगा, डेल आर हो जाएगा या फिर वैसा, ठीक है। और इसका करेंगे तो हम चाहे एक्स के सापेक्ष कर दीजिए, चलिए एक्स के सापेक्ष कर दीजिए, डेल आर डेल एक्स और इसका हो जाएगा टू एक्स। देखो जी यहाँ पहुँच जाएगा तो नीचे आ जाएगा इसकी वैल्यू एक्स अपॉन आर, वो आप ये वैल्यू यहाँ रख दीजिए तो डेल यू डेल एक्स बराबर क्या निकल के आ जाएगा आपका, ये देखो प्लस का बन जाएगा plus two C square Y बटे में आर की पावर क्यू, ठीक है। और एक्स अपॉन क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू क्या आई थी अपनी, एक्स अपॉन आर आई थी, क्या आई थी, एक्स अपॉन आर. तो जी वैल्यू आपने रख देना है, इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं, two C square X Y बटे में अपना आर पावर चार, तो जी निकाल लिया। इसी प्रकार से हम क्या करेंगे, इस सिमिलरली हम जो है डेल वी डेल वाई निकाल लेंगे, एंड क्या कर देंगे, डेल वी डेल वाई। अब निकालिए तो हम क्या करेंगे, सी, सी स्क्वायर एक्स ज्यों का त्यों करेंगे, वैसा ही देखो बिल्कुल सेम टू सेम, खाली माइनस का अंतर है ना, तो वैसे ही आप कर दीजिए। वैसे चाहे तो इसमें इंटरचेंज करके आप डायरेक्ट भी रख सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं बता दूंगा माइनस का टू हो जाएगा, वैसे ही जिसके इस प्रकार से किया था। फिर आर की पावर यहाँ क्यू हो जाएगा, फिर आएगा आपका डेल आर डेल वाई आएगा, ठीक है। इसका थोड़ा जो है मान आप रखेंगे तो जी माइनस टू आपने यहाँ कर लिया सी स्क्वायर। अब देखिए इसकी वैल्यू रखेंगे तो एक्स क्या आएगा अपना, यहाँ पर वाई बटे आर आएगा, क्यों इसकी वैल्यू क्या आएगी, वाई बटे आर. यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन फिर से करिएगा तो यहाँ पर हो जाएगा आपका क्या, एक्स वाई बटे में आर पावर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। ठीक है, समझ गए आप, कहीं कोई दिक्कत नहीं है ना। चलिए इतनी वैल्यू आ गई अब आपकी। अब आप क्या करेंगे, ये अब चूंकि आपको डेल जैसे डेल डब्लू सॉरी हाँ वो डेल जेड ये चाहिए, चूँकि वो जीरो है इसलिए ये क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। अब हम क्या जानते हैं, तो हम यहाँ से लिखेंगे we know that, we know that the equation, the equation of continuity, continuity for fluid possibility, fluid possibility, possibility, ठीक, सॉरी आई यहाँ पर आई है, फिर टी वाई है, ठीक है जी, आई है तो ज़्यादा बड़ी बन गई है, ठीक है। पॉसिबिलिटी, तो इसमें क्या होता है, पॉसिबिलिटी में क्या कंडीशंस होती है, तो आप जानते हैं कंडीशंस इसमें हमारी होती है, क्या होती है, del U del X del V del Y plus del W del Z. इतना तो आप समझते हैं क्योंकि आप अपनी चैनल से पढ़ रहे हैं ना। तो इस प्रकार से जी आगे इन सबकी वैल्यू आप सब्स्टिट्यूट कराइए, तो कराइए यहाँ पर डेल इसकी कितनी रखी, टू सी एक्स वाई बटे में आर पावर चार, देखो इसकी माइनस आई है तो two C square X Y बटे में आर पावर चार, इसकी वैल्यू आई थी आपकी जीरो बराबर में जीरो। तो देखो ये भी आपका बराबर जीरो आ गया, बराबर जीरो ये भी आ गया। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं, अर्थात कह सकते हैं हेंस यहाँ पर कह सकते हैं अतः the fluid, the fluid, fluid is possible, क्या हो जाएगा, पॉसिबल हो जाएगा जी, ठीक है। जब पॉसिबल हो गए, अब हम जो है इसमें जो है अप्लाई करेंगे कौन सी कंडीशंस, जो ऑर्थोगोनल उसने सरफेस पूछा है ना, उसने क्या पूछा है सर, मतलब फाइंड द, हमें सरफेस फाइंड करना विच आर ऑर्थोगोनल, जो कि उस पर ऑर्थोगोनल है टू स्ट्रीम लाइन, किस पर, स्ट्रीम लाइन पर है ऑर्थोगोनल, तो वो हमें जो उसका कर्व जो है फाइंड करना है। तो वो कैसे करेंगे वो समझिए, ठीक है, उसको हमें जो है समझना है, ठीक है। तो यहाँ पर अब आप क्या करेंगे, नाउ, नाउ इसकी पॉसिबिलिटी हम चेक करेंगे। तो पॉसिबिलिटी चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, चूंकि हम जानते हैं क्या the surface, surface orthogonal, orthogonal to stream line, ठीक है, stream line are the solution, क्या होता है, सॉल्यूशन ऑफ किसका, यानी हम किसी एक इक्वेशन का सॉल्यूशन करेंगे तो हमें जो है surface orthogonal to stream line मिल जाएगी। क्या होता है, यू डी एक्स, ठीक है, फिर वी डी वाई और फिर आपका डब्ल्यू डी जेड बराबर में जीरो, ठीक है। अब आपको इनकी वैल्यूज आपको सब्सिट्यूट करनी है, क्या करनी है, तो यू की वैल्यू कितनी है वो रखिए, तो माइनस सी स्क्वायर वाई बटे में हमारा आर स्क्वायर, फिर डी एक्स प्लस है V D Y, V D Y, अरे सॉरी बी की वैल्यू रखनी थी, अब लिख गया काय को कट करें हम, चलिए दोबारा दोबारा स्टेप में रख देंगे, ठीक है, माफ़ी चाहते हैं फिर से रख देंगे हम, Y R square D X, V की वैल्यू भी रखिए आप, तो plus C square X R square D Y, ठीक है, और फिर इसकी वैल्यू तो जीरो है तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब इसको थोड़ा हम जो है सिंप्लीफाई करेंगे, है ना, ये उस साइड पहुंचा देंगे, मतलब ये उस साइड जाएगा तो माइनस माइनस कट जाएंगे, यानी क्या आएगा हमारा, आएगा डी एक्स, डी एक्स बटे में एक्स प्लस का डी वाई, या फिर आप ऐसे रख दीजिए, बाकी हमने क्या कर दिया, कट कर दिए, ठीक है। मतलब हमने इसको सिंपली, मतलब ये यहाँ कर दिया, ये वहाँ कर दिया, इतना आ गया। इसका आप जो है डिफ्रेंसिएशन करिए, सॉरी क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे, तो ये क्या हो गया आपका माइनस का लॉग एक्स और ये क्या हो गया लॉग वाई, और बराबर में आपने ले लिया लॉग सी, ठीक है, लॉग सी ले लिया। अब आपको देखिए क्या करना है, देख सकते हैं इसमें आप लगा देंगे लॉग एम माइनस एन की प्रॉपर्टी, तो यहाँ पर हो गया लॉग वाई अपॉन एक्स बराबर में हो जाएगा लॉग सी, तो यहाँ से वाई बराबर आपका क्या निकल आया, यहाँ से सी एक्स, क्या निकल के आ गया सी एक्स। तो यही आपका जो है ऑर्थोगोनल सरफेस है, कितना यही वाला है। तो यहाँ पर आप एक लाइन भी लिख सकते हैं कि which is, which is surface orthogonal, orthogonal to streamline, stream lines, ठीक है। तो इस प्रकार समझ में आ गया आपको ये वाला क्वेश्चन, कोई दिक्कत है नहीं है ना, कहीं पे भी दिक्कत हो आप हमें ज़रूर बताइए, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो है चार। अब आप सोच रहे हो क्वेश्चन नंबर चार मैंने पहले से लगा लिया, वो इसलिए लगा दिया क्योंकि ये क्वेश्चन इस बेस्ड हम लगा चुके हैं, बहुत अच्छे मतलब डिफ्रेंशिएशन कर चुके हैं, काय के लिए समय जो है इसमें हम थोड़ा जो है वो करें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन चूँकि हमें कवर करनी है इस वीडियो में, इसलिए, ठीक है। देखिए क्या है, कैसे क्या समझिएगा।
देखिए सो डेट हमें सिद्ध करना है यू बराबर वी और डब्ल्यू वैल्यू दी है, are the velocity component of possible, यानी हमें पॉसिबिलिटी चेक करनी है, तो उसके लिए आपको कंडीशन जानते हैं, क्वेश्चंस क्या होती है, ये होती है, ठीक है जी, तो जानते ही है। तो यहाँ से अब आपको किसकी डेल यू डेल एक्स चाहिए, डेल वी डेल वाई चाहिए, del Z del W del Z चाहिए। सबसे पहले तो पॉसिबिलिटी चेक करनी है, ठीक है, और साथ ही इसमें आपको क्या दिखाना है, इररोटेशनल दिखाना है। क्या दिखाना है, अघूर्णी यानी इररोटेशनल दिखाना है। तो इसके दिखाने के लिए कंडीशंस क्या होती हैं वो मैंने पहले ही आपको ऑलरेडी बता दिया है, है कि नहीं है। तो आइए देख लेते हैं। सबसे पहले हम इक्वेशन लिखेंगे, जैसा तरीका बता रहा हूँ वैसा करिएगा, आपको बहुत अच्छे नंबर आप अचीव करेंगे, ठीक है। यू बराबर आपको दिया गया है तो ये लिख लिया। अब इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे, चूँकि यहाँ हमें लिखना पड़ चाहिए था डेल यू डेल एक्स, है कि नहीं है, लेकिन हमने पहले ध्यान नहीं दिया इसलिए हमने यहाँ लिख दिया। आप यहाँ लिखेंगे इस साइड, ठीक है, मतलब जी एम्प्लाइज का चिन्ह या फिर इसी के नीचे आप करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। तो करेंगे इसका डिफ्रेंसिएशन, जो कि आपको यू बराबर दिया तो आपको देख रहे हैं नॉमिनेटर डिनोमिनेटर से कैसे आप करते हैं। सबसे पहले आप जो है इसको जो है एज इट इज रख देते हैं, इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो आपका चूंकि एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं, एक्स के सापेक्ष कर रहे हैं तो एक्स का हुआ वन, तो ये आपका बचेगा सिर्फ और सिर्फ टू वाई जेड माइनस का, फिर माइनस फॉर्मूले में रहता है। फिर आप क्या करेंगे, अब की बार आप इसको एज इट इज रखेंगे, रख दिया। अब आप करेंगे जो नीचे है उसका नीचे करेंगे तो पावर के रूप में पहले पावर बाहर निकलेगी, इतना आएगा। फिर जो है चूंकि अपन y के सापेक्ष तो कर नहीं रहे, किसके सापेक्ष कर रहे हैं, x के सापेक्ष, तो ये कांस्टेंट मानेंगे तो एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, और बटे में हमारी दुगनी, मतलब ये पावर कितनी हो जाएगी, दुगनी, ठीक है, इतना कर लिया। अब इसका सरलीकरण कराना तो हमने देख रहे हैं ये कॉमन है, इसमें ये कॉमन है, तो इतना हमने क्या कर दिया, कॉमन कर लिया। बाकी जो बताया इसके अंदर हमने मल्टीप्लाई कर दिया, जो कुछ कट रहे थे काट दिया, नहीं तो जुड़ रहे थे जोड़ दिया हमने। तो एक पावर इससे कट जाएगी तो बचेगी तीन, तो इसमें तीन बचा, इतना बचा। इसको थोड़ा जो है हमने और सरलीकरण किया तो देखो जी इतना आ गया, क्योंकि एट थे इसमें से दो चलेगा तो इतने सिक्स बचे। तो इस प्रकार से हमने ये निकाल लिया। बस आपको जो है बिल्कुल ज़्यादा इसमें शॉर्ट में नहीं पढ़ना है, आपको बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से सॉल्व करती आना, कहीं गलत नहीं होगा। लेकिन आपने सोचा कि हम जल्दी जल्दी कर दें तो हो सकता है किसी, चूँकि ये पार्शियल डिफरेंशिएशन है, इसमें बहुत ध्यान देना होती है कि जो अदर वेरिएबल्स होती हैं उनकी, उनका बहुत ध्यान देना होता है। इस वजह से आप बढ़िया बिल्कुल रिलैक्स होकर के करते आइए, धीरे धीरे थोड़ा बढ़ेगा, एक दो स्टेप बढ़ने दो, कम से कम जी हमारा जो स्टेप तो क्लियर होते चले जाएंगे, है ना। देखो नहीं तो हम चाहते थे तो हम डायरेक्ट जो है मल्टीप्लिकेशन सब कुछ डायरेक्ट कर देते, लेकिन हमने क्या किया, थोड़ा आपको एक्सप्लेनेशन देने के लिए हमने थोड़ा एक एक स्टेप आपको क्लियर करके करते हुए किया। मतलब पहले कॉमन किया, जो बचा हमने वो लिख लिया, फिर इसका मल्टीप्लाई कराया, फिर कट किया जी, मतलब चाहते तो हम तुरंत कर देते, है ना, इस वजह से।
देखिए अब हम क्या करेंगे, बी वाला दिया गया है तो बी का भी हमने जैसे इसका डिफ्रेंसिएशन किया और वैसे ही हम क्या करेंगे, इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे, है कि नहीं है, तो कर लेंगे आप डिफ्रेंसिएशन। अब जैसे ये डिफ्रेंसिएशन हो जाए आप लोगों का, तो देखो आपने यहाँ से इसका फाइनल, मैंने स्टेप ऐसा किया कि आप समझ में आ जाएगा, है ना, बिल्कुल आपको एक एक क्लियर स्टेप कर दिया डिफ्रेंसिएशन का। डेल वी डेल वाई आपका निकल के आ गया इतना, ठीक है। अब चूंकि डब्लू आपका ऑलरेडी, देखो डब्लू के बारे में डालिए नज़र, ये जीरो क्यों हो गया, देखिए आपको जेड के साथ डिफ्रेंसिएशन करना हो, ये फंक्शन पूरा किस में दिया गया था, एक्स और वाई में दिया गया था, जेड तो इसमें कहीं है नहीं है, इसलिए इसका डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इतना समझ गए। तो आपकी इक्वेशंस ऑफ कंटिन्यूटी क्या होती है, ये होती है। तो जो आपने डिफ्रेंसिएशन का निकला है वो रख देना है। तो देख सकते रखेंगे तो ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, यानी पूरा टोटली क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं दस इस प्रकार द लिक्विड इज क्या है, पॉसिबल है। Now we take irrotational, now we check, अब हम चेक करेंगे कि ये इरोटेशनल है कि नहीं है, ठीक है। तो इरोटने, इरोटेशनल कंडीशंस याद करने के लिए आपको ये सभी फॉर्मूले नहीं याद रखना, आपको सिर्फ एक रखना है, उसी से बन जाएगा। कैसे, आप जानते हैं जो X Y Z U V W जी अपने साइकिल क्रम में होती है, यानी एक साइकिल के टाइम में होती है, यानी चक्रीय क्रम में होती है। जैसे आपने ये वाला फॉर्मूला याद रख लेना, यानी पहला याद रख लेना, यानी डेल यू डेल वाई, ठीक है, बराबर में डेल वी और यहाँ पर डेल एक्स। इसका मैं जो है आपको ट्रिक्स भी इस प्रकार से आप जो है अप्लाई कर सकते हैं इसको क्रॉस में। ऐसे आप एक्स और वाई लिख लीजिएगा, एक्स वाई लिख लिया, यहाँ पर यू वी लिख लिया, ठीक है। तो आपको क्रॉस में ले लेना है, बस हो गया। मतलब del U del Y del X del, मतलब डेल वी डेल एक्स, ऐसा ले लेंगे। बस ये याद कर लिया आपने। जब ये याद कर लिया तो अब आपको क्या करना है, जैसे अगला बनाना है तो बस आपको एक यू की बात क्या आएगा, अब जैसे अगला बनाना है तो यू की बात क्या आएगा, वी आएगा तो वी लिख देंगे, वाई की बात क्या आएगा, जेड आएगा तो जेड लिख देंगे। और यहाँ पर देखिए वी के बाद क्या आएगा आपका, डब्लू आएगा तो डब्लू हो जाएगा, और यहाँ एक्स है तो एक्स के बाद क्या आएगा, वाई आएगा। तो देखो जी बन गया आपका दूसरा। तीसरा बनाना चाहे तो अब इसको नहीं पकड़ना, अब आपको नया वाला जी। अब देखिए वी के बाद क्या आएगा, डब्लू, यानी डी डब्लू। अब जेड की अब फिर हम हमारी साइकिल क्या है वापस लौट आएगी तो एक्स आएगा हमारा, है ना, बराबर। यहाँ पर डब्लू के बाद फिर ये लौट आएगा तो यू पे हो जाएगा, और डब यहाँ क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखेंगे हमारे तीन हो जाएंगे। यानी आपको एक ध्यान रखना है, यदि ध्यान नहीं है तो आपको कुछ नहीं करना, एक्स और वाई ऐसे मतलब यू वी ऐसे लिख लेना है, बस इसका क्रॉस ले लेना है, मतलब ये इसके साथ आपको डिफ्रेंसिएशन लेना है, एक इसके साथ, तो आपको याद हो गया ना, कोई दिक्कत तो है नहीं है। तो ऐसे आप जो है इरोटेशनल कंडीशंस जो है चेक कर सकते, ये होती हैं कंडीशंस। तो आपको क्या क्या जरूरत पड़ेगी डिफ्रेंसिएशन, you का वाई के सापेक्ष पड़ेगी, वी का एक्स के सापेक्ष पड़ेगा, यानी इन सब का डिफ्रेंसिएशन और निकालना पड़ेगा। तो आइए इसको हम जो है नेक्स्ट पेज पर देखेंगे, ठीक है। देखिएगा देखिए क्वेश्चन नंबर दो वो हम करा चुके हैं, ये जो आप देख रहे हैं ना, इसको हम करवा चुके हैं पिछले वाले वीडियो में, ठीक है। देखिए अब आपको डेल यू डेल एक्स चाहिए था, जो तो अपन ऑलरेडी निकाल कर लाए थे। देखिए अब आपको थोड़ा है ना, आप करते नहीं रहना, आपको थोड़ा जो है इसमें मैजिक लगाना, मतलब आपको जो है ट्रिक लगानी है। देखो कैसे, अब आपको पता है इसको, इसको देखो दोनों में कौन सा वाला, यही था ना हमारा, हाँ यही था, ठीक है। अब इसका हमें डिफ्रेंसिएशन करना है, तो करिएगा डिफ्रेंसिएशन, यू का करना है, किसका करना है, यू का। अब आप देखिए यहाँ पर x है और y है, यहाँ कोई डिफरेंस है? यदि हम x की जगह पे y रख दें, y की जगह पे x रख दें, तो क्या कोई डिफरेंस पड़ेगा इस वाले में? नहीं पड़ेगा ना। तो यानी आपने डेल यू डेल एक्स निकाल लिया तो इतना आया था। अब आपको y के सापेक्ष करना, तो यानी आप इसी में चेंजमेंट कर दें, जहाँ x था वहाँ y रख दें और जहाँ y है वहाँ x रख दें। तो देखो हमने क्या किया, देखो यहाँ एक्स स्क्वायर था तो यहाँ वाई स्क्वायर बना दिया, और यहाँ वाई था तो जेड रख दिया, मतलब एक्स रख दिया। देखो हमारा डिफ्रेंसिएशन जी आ गया, नहीं तो फिर आप वैसे डिफ्रेंसिएशन कर ही सकते हैं। बाकी हमने जो है ये कर लिया था तो उसी के अनुसार कर लिया, क्योंकि ये फंक्शन हमारा बिल्कुल एक जैसा है, क्योंकि देख रहे हैं यदि इसमें चेंजमेंट यदि कर भी दिया जाए तब भी इसमें इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। रखिए आप, देखो एक्स की जगह पर वाई रखें तो वाई आएगा, और इसमें रखें तो वाई एक्स, तो वाई एक्स या एक्स वाई एक ही बात है, इसी में रखेंगे तो इसमें भी सेम सेम था, इसलिए जो है इसके जो हमारे इस प्रकार से हमने कर लिया। अब हमें जेड चाहिए, क्या चाहिए, del u del z, del u del z की आवश्यकता पड़ेगी, तो हमने क्या किया, देखिए इसमें और तो जेड नहीं है तो ये कांस्टेंट हो जाएगा, इसका हो जाएगा वन। देखो इसका जो डिफ्रेंसिएशन हमारा ये भी हो गया, तो तीनों कर लिया। अब आइए बी का देख लेते हैं क्या हाल है। तो बी बराबर हमें दिया था हमें ये वाला, ठीक है, ये क्या दिया था हमें, तो हमें डेल वी डेल एक्स चाहिए। तो पहले तो हमें अब इसमें भी चेंजमेंट करिए, देखो रख कर देखिए, यहाँ वाई रखेंगे, मतलब एक्स की जगह पर वाई, तो वाई आ गया। रखिए, चलिए मैं इसको है ना आपको मैं पेज पर बता देता हूँ, ठीक है। देखिए आप इसमें थोड़ा चेंजमेंट करिए, जैसे हमने वाई स्क्वायर रखा, यहाँ एक्स स्क्वायर आया, और यहाँ पर चूंकि यहाँ करेंगे तो वाई स्क्वायर आएगा, फिर x square power whole square, मतलब चेंज करेंगे तो अंतर का आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ माइनस का आ रहा है, आ रहा कि नहीं आ रहा, बाकी हमारा सेम टू सेम है, नहीं है तो माइनस का अंतर आ जाएगा वो साथ में, बस बाकी वो सेम है, मतलब जो पॉजिटिव था वो निगेटिव हो जाएगा, जो निगेटिव था वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहीं से हमने लॉजिक लगाया, तो यहाँ से हमने जो है डायरेक्ट कर लिया, नहीं हमें करना नहीं पड़ा एक्स के लिए। जैसे हमारा वाई के लिए था, हमारा था टू वाई क्यू जेड, जिस क्या था पॉजिटिव था, तो हमें चेंज करेंगे, जैसे एक्स के लिए देखेंगे तो टू एक्स क्यू जेड, और अब जो पॉजिटिव है तो काय में आएगा निगेटिव बन जाएगा, देखो two x q z minus, ऐसे हमने लॉजिक लगा लिया। इसी प्रकार से हमने क्या किया, यहाँ माइनस है तो ये पॉजिटिव बन जाएगा, और जहाँ एक्स है वहाँ वाई रख देंगे, और जहाँ और जहाँ जे मतलब वाई है वहाँ हम एक्स रख देंगे, ठीक है। तो देखो एक्स स्क्वायर था तो यहाँ वाई स्क्वायर बना दिया हमने, और जहाँ वाई था वहाँ एक्स रख दिया। तो इस प्रकार से हमने डेल वी डेल एक्स निकाल लिया। अब जेड के लिए चाहिए था तो जेड के लिए चूंकि यही बार है तो इसका वन हो जाएगा, तो हमने देखो इसका भी देख लिया, ठीक है। इसी प्रकार से हमारा डब्लू देखिए, हमें डेल डब्ल्यू डेल एक्स की वैल्यू चाहिए थी, तो इसका हमने इसका हमने आपको अवकलन करके बता दिया, चूंकि करेंगे तो अब बन जाएगा आपको अवकलन, ठीक है। इसी प्रकार डेल डब्ल्यू डेल वाई और चूंकि डेल जेड डेल डब्ल्यू तो अपना जीरो है, तो इस प्रकार से हमने जो है डिफ्रेंसिएशन सभी के कर लिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फर्स्ट एक क्वेश्चन उठाइए, ये देखा इसमें सब इनकी वैल्यू रखी तो देख रहे हैं ये सब कट गए, क्या आ गया जीरो, यानी फर्स्ट कंडीशन आपकी फॉलो हो गई। इसी प्रकार से del V del Z minus del D W del U, इसको हमने हल किया तो जीरो आ गया, तो जीरो यानी ये भी हमारी कंडीशंस सेटिस्फाई होगी। इसी प्रकार से जे भी जब हमने तीनों कंडीशंस फॉलो हो गई तो यही हमारी कंडीशंस कहती है इररोटेशनल की, कि जब कोई फंक्शन में जो है इस प्रकार की ये कंडीशन फॉलो कर लेता है, यानी ये या तो बराबर करे तो मतलब ये उस साइड जाएगा तो वही फॉर्मूला है हमारा, ठीक है। तो वो कंडीशन वो जो हमारा फ्लड होगा वो इररोटेशनल होगा। क्या होगा, उसके जो पार्टिकल्स होंगे वो सभी कैसे होंगे, इररोटेशनल फॉर्म में होंगे, ठीक है। आशा है कि आप इतना समझ गए होंगे, ठीक है। इररोटेशनल क्या होता है ये हम थ्योरी में ऑलरेडी बता चुके हैं, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो है, अगला प्रश्न क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर फाइव कौन सा देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव। चलिए मैं लगा कर दे देता हूँ क्योंकि ये ये थोड़ा कंसेप्ट दूसरा था, इसलिए जो है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है हम इसको सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, इसको सॉल्व करने वाले हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव को, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, हमें क्या है, यू बराबर जे डब्ल्यू दिए गए, so that surface intersecting the stream lies orthogonally. देखो ऑर्थोगोनली आया तो आपको कंडीशन कौन सी लगानी है, वही वाली जो हमने जस्ट शुरुआत वाले क्वेश्चंस में की है। Are the planes the through Z axis, यानी किसमें है, जेड एक्सेस में थ्रो हो रहा, तो वैसे भी उसने कहा भी है, नहीं किया हो तो डब्ल्यू बराबर जीरो ऑलरेडी वो कहा कह दिया उसने। Although the velocity potential has not does not exist, और साथ ही हमें क्या सिद्ध करना है कि वेलोसिटी जो पोटेंशियल है वो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है। तो बहुत आसान है, सबसे पहले हमें क्या देखना है, इसमें फ्लैट पॉसिबिलिटी चेक करनी है। तो फ्लैट पॉसिबिलिटी चेक करने के लिए हमें इसकी डिफ्रेंसिएशन क्या आवश्यकता पड़ेगी, तो हम क्या करेंगे, इसका डिफ्रेंसिएशन एक्स वाई और जेड के सापेक्ष क्रमशः कर लेंगे। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, now first first we prove that prove that prove that the equations the equation of continuity continuity is possible. तो यानी जी हम क्या करेंगे, इसको पॉसिबिलिटी चेक करेंगे हम, ठीक है, इज पॉसिबल है, ठीक है, क्या है जी, पॉसिबल है। तो इसके इक्वेशंस क्या होती है, सबसे पहले वो चेक करेंगे तो इक्वेशन बाद में लिख देंगे, पहले हम इसका डिफ्रेंसिएशन तो निकाल ही लेते हैं ना। Del U del X, del U del X निकालना है, तो डेल यू डेल एक्स आप निकालेंगे तो चूंकि इसमें देख रहे हैं एक्स कहीं दिख ही नहीं रहा तो ये जीरो हो जाएगा। इसी प्रकार से del V del Y, del V del Y निकालेंगे तो ये भी जीरो हो जाएगा, और डेल डेल डब्लू और डेल जेड क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। तो ऑलरेडी सब जीरो है, तो यानी कि ये हमारे क्या सेटिस्फाई हो रही है, तो हम कह सकते हैं, अतः कह सकते हैं यहाँ से del U del X plus del V del Y plus डेल डब्लू डेल जेड बराबर में हमारे zero plus zero plus zero बराबर में क्या है, जीरो। तो हम कह सकते हैं hence, hence the fluid, the fluid, the fluid is possible, is possible. चूँकि इसमें फ्लड ने कहा यदि आपको जो का है लिक्विड का है तो आप लिक्विड लिख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पॉसिबल, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा जो हो गया। अब आप जो है इसमें ऑर्थोगोनल की कंडीशंस लगा सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, सेकंड स्टेप में हमने क्या लैंग्वेज लिखी थी, जो लैंग्वेज लिखी थी यहाँ पर वही हम जो है लगा देंगे। तो हम क्या करेंगे, now we know that, we know that the equations of the equation of the equations of the surface, surface orthogonal, orthogonal to streamline, streamline क्या होती है, तो उसमें जेड एक्सिस का तो पूरा लिख दीजिए, यहीं से आपको सब मिलता जाएगा, है ना। Are, are plane, are planes through, उसने बोला है ना क्वेश्चंस में, उसी से और लैंग्वेज आप अपनी बढ़ा सकते हैं, है ना। आर थ्रू क्या हो जाएगा, किससे, जेड एक्सिस से, किससे, जेड एक्सिस। तो क्या होती है वो हमारा हो जाएगा क्या, यू डी एक्स प्लस का वी डी वाई प्लस का हमारा डब्लू डी जेड बराबर में जीरो, बराबर में क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो यू का मान कितना है आपका, डब्लू वाई डी एक्स है, ठीक है। इसी प्रकार से इसका डब्लू एक्स डी वाई है, ठीक है, और बराबर इसका कितना है, जीरो डी जेड बराबर में जीरो। अब इसको थोड़ा जो है हम क्या कर देंगे, सेपरेट करेंगे। क्या करेंगे, इसको हम सेपरेट कर देंगे। तो इसको करेंगे तो हमारा आ जाएगा क्या, एक्स को यहाँ कर देंगे, यानी माइनस डी एक्स बटे में एक्स माइनस का है, ये देख सकते हैं एक्स आपका यहाँ जाएगा तो आपका जो है डी एक्स बटे में एक्स माइनस और ये प्लस का हो जाएगा हमारा क्या, डी वाई, सॉरी वो डी तो पहले से लिखा तो था हमारा, यहाँ पर हमारा वाई हो जाएगा बराबर में हमारा जीरो हो जाएगा, बराबर में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर ये कन्फ्यूज, आप देखिए आप इसको जैसे भी चाहे हल कर सकते हैं, जैसे भी चाहे इसको क्या कर सकते हैं, हम हल कर सकते हैं। इसको वहाँ ले जाइए, यानी एम्प्लाई रेट का चिन्ह लगा दीजिए तो हमारा हो जाएगा क्या, देखिए अब जी आप पर डिपेंड करता है आप इक्वेशन को किस प्रकार से सॉल्व करना चाहते हैं। जैसे मैं अभी आपको बताऊंगा दोनों तरीके से कैसे क्या करेंगे, वो डिपेंड करता है आप सी का कांस्टेंट किस साइड रखते हैं। जैसे एक्स बराबर में डी वाई बटे में हमारा क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। इसका आप इंटीग्रेशन कराएंगे तो आपका हो जाएगा लॉग एक्स, ठीक है, प्लस बराबर लॉग वाई प्लस का लॉग सी, ठीक है। अब आप इस साइड सी लेंगे तो इसमें सी एक्स लग जाएगा, या फिर आप इसमें लेंगे तो इसमें लग जाएगा गुणा में, है ना, वो डिपेंड करता है, उससे कोई दिक्कत नहीं, आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। बराबर में सी वाई, ठीक है। तो ये हमारा आंसर इसका ये निकल आया। और क्या पूछा था इसमें, <coughs> ठीक है जी, हमारा हमने जी, जी निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है, यहाँ से देखिए, ठीक है, थ्रू जेड एक्सिस ये हो गया हमारा। Although the velocity potential does not exist, हमें बताना है कि इसमें जो पोटेंशियल वेलोसिटी है वो, सॉरी पोटेंशियल वेलोसिटी है वो डज नॉट एग्जिस्ट है। लेकिन उससे पहले आप जो Questions के एक बार फिर से पढ़ लीजिए, इसमें पूछा क्या गया था। हमने इक्वेशंस निकाल लिए, आप सोच रहे होंगे इसमें इक्वेशंस का ही पूछने का जिक्र ही नहीं किया गया, इसमें सो डेट करने के लिए कह रहा है, ठीक है। तो ये आपको जो है बताना बहुत आवश्यक है, नहीं तो आप कमेंट करेंगे पूछेंगे कि डाउट आ गया हमें, आपने क्लियर नहीं किया है ना। तो देखिए कैसे सवाल को पढ़िए, क्या कहता है। पहले कहा गया है सो डेट हमें सिद्ध करना कि जो द सरफेस है इंटरसेक्टिंग द स्ट्रीम लाइन ऑर्थोगोनल, यानी जो आपका जो कर्व आया है वो हमारा जेड एक्सिस को क्या कर रहा है, उससे होकर गुजरता है जेड प्लेन से, यानी जेड एक्सिस। तो ऑल दो द वेलोसिटी मतलब, मतलब हमें क्या है जेड एक्सिस पे जो जा रहा है उसमें, तो आप ये क्वेश्चन तो जानते हैं ना, ये किसको जाता है, ये, ये जो एक क्वेश्चन आई है एक्स बराबर सी वाई, ये हमारा जेड एक्सिस के थ्रू ही तो क्रॉस करती है, ये हमारी इक्वेशन ही होती है जेड एक्सिस वाली, है ना। तो इस प्रकार से ये इक्वेशन ही तो है हमारी। तो यहाँ से आप जो कह सकते हैं क्या, which, which is a plane, which is a plane through, through Z axis, ठीक है। ये जो इक्वेशन आई जेड जो मतलब क्रॉस करने वाले हमारे जेड प्लेन की ही है, ठीक है। आप देखिएगा, आपने पढ़ी हुई होगी पिछली कक्षाओं का सवाल है। ये जो होता है ये किसने जेड एक्सिस का होता है, इसमें जिसमें जेड शामिल ना हो वो ज़्यादातर जो क्रॉस करते हैं वो जेड एक्सिस से जो प्लेन होते हैं उसी को क्रॉस करते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, अरे अब इसी में पूछा गया था हमें पोटेंशियल जो वेलोसिटी है उसको हमें डज नॉट एग्जिस्ट बताना था, है ना। चलिए इसको भी हम जो है अभी दिखा देते हैं, ठीक है। अब हमें जो है इसमें नाउ अब हमें क्या चेक, चेक करना है, नाउ, नाउ सिंस नाउ अब हम क्या कहते हैं सिंस चूंकि आपको पता रहता है क्या equations of, equations of, of the, of the potential, potential velocity, क्या होती है पोटेंशियल वेलोसिटी की, तो डी फाई क्या होती है, डी फाई बराबर माइनस का U D X minus V D Y, और फिर आपका इसी प्रकार से डब इसमें भी माइनस रहता है, ठीक है, माइनस डब्लू डी जेड, इन सब की वैल्यूज आप यहाँ पर सब्स्टिट्यूट कर दीजिए। तो यहाँ से आपका हो जाएगा डी फाइव बराबर, डी फाइव बराबर आपका क्या हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा यहाँ से माइनस, अब देखिए माइनस वहाँ है, माइनस मतलब दिया यू का मान भी है, तो यहाँ क्या बन जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, यानी क्या डब्लू वाई डी एक्स, ठीक है। इसी प्रकार से इसी प्रकार हमारा जो नेक्स्ट रहेगा वो क्या हो जाएगा, minus W X D Y, बाकी तो हमारा ये डब्लू जीरो दिया है तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आपको बहुत ज़रूरी है समझना, यानी इसको एक बार फिर से हम अच्छे से लिख लेंगे, यानी डब्लू वाई डी एक्स, ठीक है, यहाँ पर डब्लू एक्स डी वाई, ठीक है जी, हमारा इतना आ गया। अब देखिए आपकी इस इस इक्वेशंस को आपको सेपरेट करना है, तो क्या इस सेपरेट कर पाएंगे आप इस इक्वेशंस को? देखिए कैसे, यदि आप इसमें जो है यू को वाई को यहाँ ले जाएंगे तो वाई फिर यहाँ पहुँच जाएगा, तो यहाँ से सेपरेट नहीं हो रहा है, और चाहे आप यहाँ से ले जाएंगे यहाँ कर देंगे तब एक्स को करेंगे तब भी, यानी इस इक्वेशन का कोई सॉल्यूशन ही निकल नहीं निकल रहा। इस इक्वेशन क्या है, कोई सॉल्यूशन ही नहीं है, है ना। या तो फिर इससे आप डायरेक्ट भी आप जो है चेक कर सकते हैं कि इसका जो है इंटीग्रेशन हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। तो मैं कहूँगा इसका इंटीग्रेशन नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि ये आपको जानते हैं किसी भी आप डिफरेंशियल इक्वेशंस को यदि आपको जो है सॉल्यूशन उसका करना है तो सबसे पहले आपको क्या हो, उनका सेपरेट होना चाहिए, है ना। जितने भी आप एंट्री मतलब इंटीग्रेशन करते हैं जितने भी डिफरेंशियल इक्वेशंस के, उन सभी का आप क्या करते थे, उनको सेपरेट करके देखते हैं। हमने जितने भी आपको इंटीग्रेशन बताए सभी को हम क्या करते थे, एंड आपको जस्ट अभी देखो, अभी हमने इसी में किया, जस्ट इसी न्यूमेरिकल में, तो देखो इसी में हमने देखो सेपरेट कर किया, देखो सेपरेबल वाई को वाई के पास भेजा, एक्स को एक्स के सापेक्ष भेजा। कहीं पर ऐसा तो किया नहीं हमने कि वाई को भी यहाँ रख लिया हो और कर दिया हो इसका इंटीग्रेशन, ऐसा तो किया नहीं किसी में, और ना ही ऐसा होता है ना। तो ये हमारा कैसा सेपरेट नहीं हो रहा है। या फिर इसका एक और तरीका है, यदि आपको एग्जैक्ट वाला आपने कंटेंट पढ़ा होगा बीस बी एस सी में है, तो वहाँ पर आपको इसकी कंपेयरिंग कराई आपने एक क्वेश्चन पढ़ी होगी M D X N D Y, ये होता है। इसकी आप जो है कंपेयरिंग कराइए, कंपेयरिंग कराएंगे, कंपेयरिंग कराएंगे तो यहाँ से आपको, यहाँ से एम की वैल्यू क्या मिली आपको, एम की वैल्यू मिली डब्लू वाई, और यहाँ से कैपिटल एन की वैल्यू क्या मिली, माइनस का ओमेगा एक्स या डब्लू एक्स जो भी हो, ठीक है। तो जी हमें इसकी वैल्यूज हमें मिली हैं, ठीक है। जब ये मिली हैं तो इसमें आप जो है इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे, वाई के हिसाब से इसका किया जाता है, तो इसका करेंगे तो आपका डेल वाई बराबर में आपका ओमेगा आया। इसी प्रकार से डेल एन इसका एक्स के सापेक्ष किया जाता है तो इसमें भी हमारा माइनस ओमेगा आया। अब देखिए ये दोनों कैसी हैं, डिफरेंस है। सिंस चूंकि आप जानते हैं del M del y, ये डज नॉट इक्वल आ रही हैं। कैसी आ रही हैं? डज नॉट इक्वल आ रही हैं, और जब डज नॉट इक्वल आती है तो वो कभी भी सेपरेट नहीं हो सकता। ये इसका बेसिक रूल होता है। यदि इस फॉर्म का इक्वेशन है तो आप डायरेक्ट इसको जो है चेक कर दें। आपने ये तरीका पढ़ा होगा एम एन जे एग्जैक्ट बताने के लिए, है कि नहीं है? तो देख सकते हैं ये क्या है, इक्वल नहीं आई, तो इस प्रकार से जी मतलब जी हमारा सेपरेट नहीं होगा, यानी सेपरेबल नहीं है ये, ये जो इक्वेशन है, इस, इससे हम कह सकते हैं कि इसमें फाई डज नॉट एग्जिस्ट कर रहा है। तो बस वही हमें एक लाइन लिखनी है, तो हम लिखेंगे therefore, therefore the equation, the equation is not exact. ये कैसी इक्वेशन है, एग्जैक्ट ही नहीं है, ठीक है। अर्थात तो हम कह सकते हैं सो डेट, इसलिए सो डेट इसलिए कहेंगे हम क्या, जो डी फाई है, डी फाई बराबर omega y d x minus W x d y can not be, can not be integrate, integrated, यानी इसको समाकलित नहीं किया जा सकता है। सो डेट, सो डेट हम कह सकते हैं phi does not, does not exist, does not exist. समझ गए? कोई डाउट वाला क्वेश्चन तो रहा नहीं आप लोगों को, रहा हो तो हमें कमेंट करिए। क्यों नहीं होगा इसको सेपरेट होगा ही नहीं, आप भी ट्राई कर सकते हैं। सेपरेट नहीं हो रहा यानी कोई इसका सॉल्यूशन नहीं होगा। वैसे तो हमने वैसे ही चेक कर लिया था, लेकिन आपको मैंने इससे भी बता दिया, यदि एम डी एक्स जी इस फॉर्म का बना हुआ है तो हम तुलना कराएंगे, और आपने एग्जैक्ट वाला फॉर्मूला पढ़ा, यदि ये एग्जैक्ट होते तो दोनों बराबर होने चाहिए थे। अब चूंकि बराबर है नहीं है, इस वजह से हम कह सकते हैं इस क्वेश्चन का कोई सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। डेट इज आप अंडरस्टैंड यानी समझ चुके होंगे। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो है अगला क्या कहता है, देखेंगे। क्वेश्चन नंबर जो है अभी हमने कितना कर लिया, फाइव। देखिए क्वेश्चन नंबर छः समझिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार आया, बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। So that the variable ellipsoid, ये वाला एलिप्सॉइड का इक्वेशन से हमें चेक कर, चेक करना कि ये पॉसिबल है, कैसा है ये पॉसिबल है from for the boundary surface. अब देखो न्यूमेरिकल किसकी आने लगी है, हमें बाउंड्री सरफेस की आने लगी है ना, of a liquid at any time t, यानी कि जो लिक्विड है वो आपको बाउंड्री सरफेस में करना। और बाउंड्री सरफेस का हमने कंसेप्ट आपको क्या बताया था, आपको बाउंड्री कंसेप्ट में आपको ये वाली इक्वेशंस को जो है लेना है, फिर इस इक्वेशंस को हल करके देखना है, यदि वो जीरो आ जाएगी तो मतलब जो है हमारा सेटिस्फाई हो जाएगा। यानी हमें सबसे पहले उस इक्वेशन करना है। अब आप तरीका इसका सीखेंगे, तरीका सीख जाएंगे तो बस आप जो है कर ले जाएंगे, कैसा भी क्वेश्चन हो आप कर ले जाएंगे। अभी मैं आपको दूंगा सो कुछ सॉल्व करने के लिए, तो आप कर लेंगे आसानी से। तो सबसे पहला काम क्या है, आपको इसका जो है कैसे करना उसको कंसेप्ट समझना। सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ से लेट कर लेंगे क्या कि जो एफ, सबसे पहले आपको एफ के बराबर इस इक्वेशंस को बनाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चूँकि एफ जो होगा आपका, और भी बता दूं, ये एक्स वाई जेड और टी का फंक्शन होगा, मतलब जो आप बनाए, चूँकि देख रहे हैं ना इसमें एक्स भी है, वाई भी और जेड भी और साथ में टी भी है, तो यानी इसी का तो फंक्शन होगा। तो इसको सबसे पहले आप क्या कर देना, इसको बराबर में लेकर के इसको बन के जीरो के बराबर बना लेना, यही तो हमने कंसेप्ट में बताया आपको। तो यानी कि एक्स स्क्वायर, फिर नीचे हमारा हो जाए क्या, नीचे हमारा ए स्क्वायर के स्क्वायर टी घात चार, ठीक है, और फिर हमारा प्लस के टी स्क्वायर इतना हो गया। यहाँ पर आप लिखेंगे तो y बटे बी का स्क्वायर, ठीक है, प्लस जेड बटे सी का स्क्वायर, इसको बंद करेंगे, माइनस वन को यहाँ बुला लेंगे, बाकी कुछ नहीं बचेगा तो जीरो। पहला काम क्या है, इस पूरी इक्वेशंस को आप जीरो के बराबर आपको बनाना है, ठीक है। तो एफ की वैल्यू कितनी आ गई, टोटल इतनी आ गई। अब इस, इसको इक्वेशन आप चाहें तो फर्स्ट कह दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इतना करने के पश्चात अब हमें यहाँ पर सो डेट सिद्ध करना किया जाता है कि ये फंक्शन उस वाली जो इक्वेशन है उसको सेटिस्फाई करेगा। तो हम क्या करेंगे, नाउ बस आपको स्टेप तैयार करने, बाकी कैलकुलेशन ये सब तो अपना होता रहता है। यानी सो डेट हमें सिद्ध करना है कि एफ बराबर जो जीरो वाली इक्वेशंस बनाई हमने, ये इक्वेशन इज कैसी है, पॉसिबल है। पहले तो हमें पॉसिबल दिखाना पड़ेगा, है ना, क्या दिखाना पड़ेगा, पॉसिबल है ऑफ किसमें, बाउंड्री सरफेस, किसमें, बाउंड्री सरफेस, बाउंड्री सरफेस। तो हम कह सकते हैं डेट इज, तो इसलिए हम क्या करेंगे, तो वी हैव यहाँ से तो हम कह सकते हैं क्या कि क्या होती है equation, u del f del x, ठीक है, plus v del f del y, ठीक है, plus w del f del z plus का डेल एफ डिफ्रेंशिएशन टी के सापेक्ष बराबर में जीरो। इसको इक्वेशन नंबर सेकंड कह दीजिए। अब आपका अगला स्टेप क्या है, अब आपको जो फंक्शन एफ है उसका क्रम से आपको डिफ्रेंशिएशन कराना है with respect to x y t and t, इसका रिस्पेक्टिवली कराना है। यानी सबसे पहले आप एक्स के सापेक्ष कराइए, इस ऐसा निकालिए वैल्यू, इसकी निकालिए, इसकी निकालिए, इसकी, फिर आप जो जो वैल्यू निकल के आए इसमें रख दीजिए, फिर उसके आगे प्रोसेस बाद में देखेंगे। यानी तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं, है कि नहीं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, निकालते हैं ना। अब हम क्या करेंगे, <clears throat> तो हम क्या करेंगे, नाउ टेक यू बराबर करिए आप, तो निकलेगा क्या इस इक्वेशंस का डेल एफ डेल एक्स, ठीक है। इसका डिफरेंशिएशन करिए, सो इसको मैं दूसरे उससे निकालता हूँ ताकि आपको पता चलता रहे। एक्स के सापेक्ष करना है तो देखिए बाकी सब कांस्टेंट मानेंगे जीरो हो जाएगा, इसका करेंगे तो टू एक्स और बटे में हमारा क्या आएगा a square k square t power चार, ठीक है, कर लिया हमने।
डेल एफ का करिए, डेल एफ वाई के सापेक्ष करिए तो वाई के सापेक्ष होगा, बाकी सब कांस्टेंट होंगे, तो वाई स्क्वायर है यहाँ पर, और ये यहाँ पर क्या है अपने मल्टीप्लाई में है, है कि नहीं है। तो यहाँ से आपका पहले तो क्या आएगा, दिख रहे टू आएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगा टू वाई और फिर हमारा के टी स्क्वायर, क्योंकि जो मल्टीप्लाई में भी जाएगा ना बटे में, यहाँ क्या बचेगा बी स्क्वायर, ठीक है। तो ये कर लिया। इसी प्रकार से आप जो है जेड के लिए करिए तो डेल एफ डेल जेड, ठीक है, इसका करेंगे बराबर क्या आएगा हमारा, ये तो मल्टीप्लाई में आएगा वो साथ में है ना, तो हमारा आ जाएगा के, यहाँ पर क्या के टी स्क्वायर, और देखिए के टी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, <clears throat> इतना समझ गए आप, के टी स्क्वायर। और यहाँ पर देखिए ये क्या है, यहाँ पर जेड है आपका, जेड का होगा तो क्या हो जाएगा टू जेड बटे में हमारा क्या आ जाएगा सी स्क्वायर आ जाएगा, बटे में क्या आ जाएगा सी स्क्वायर। इतना आप समझ गए। अब हमें किसकी ज़रूरत पड़ेगी, अब हमें पड़ेगी इस बारी डेल एफ डेल टी की, तो टी के सापेक्ष कर दीजिए। हाँ थोड़ा टी वाला जो है वो बढ़ जाता है, चलिए टी वाला करिए तो हमारा आ जाएगा डेल एफ डेल टी बराबर डेल एफ डेल टी निकालिएगा, इसको बहुत सावधानी से निकालना है आपको। देखिए इसमें टी है, ये ऊपर जाएगा तो माइनस चार बन जाएगी, माइनस चार बाहर निकलेगी, तो यहाँ से इसका जो आएगा वो क्या बनेगा आपका, इसका जो डिफ्रेंसिएशन आप करेंगे तो फिर देखते हैं क्या बनता है, ठीक है। बहुत ही सावधानी पूर्वक आपको करना है इसका डिफ्रेंसिएशन, ठीक है। देखेंगे तो करिए, देखिए ये तो आपका कांस्टेंट है तो इसको आप ज्यों का त्यों पहले तो लिख लीजिए ए स्क्वायर, फिर यहाँ से के स्क्वायर। अब जी ऊपर जाएगा इसकी पावर माइनस चार यहाँ निकलेगी तो एक पावर बढ़ जाएगी, वो नीचे आ जाएगा, टी की पावर पाँच हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, टी की पावर पाँच बन जाएगी, ठीक है। यहाँ पर सॉरी देखो जे वाला एक क्वेश्चन था तो यहाँ पर जे वाला एक्स स्क्वायर था, इसको कट करेंगे एक्स स्क्वायर था, क्योंकि इसका करेंगे हमने इसको देख करके कर लिया है ना, हम करेंगे इससे, ठीक है। तो डेल एफ डेल टी का आपको चेक करना था, तो हमने पहले इस यहाँ इस वाले पद का किया, तो जी हमने ज्यों का त्यों लिखा एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर के स्क्वायर। अब जी टी घात वहाँ लेगा तो माइनस चार, और चूंकि एक पावर कम हो जाएगी क्योंकि निगेटिव वाली है तो यहाँ पर टी घात पाँच, इसका डिफ्रेंसिएशन कर दिया। अब हम क्या करेंगे, अब इसमें तो कहीं टी है नहीं हमारी, है कि नहीं, तो हमारा आ जाएगा क्या, इसका करेंगे तो पावर टू के टी हो जाएगा, यहाँ पर टू के टी, और यहाँ बचेगा हमारा वाई बटे वी का स्क्वायर प्लस जेड बटे सी का स्क्वायर, ठीक है, और बराबर में जीरो, एक का क्या हो जाएगा अवकलन जीरो हो जाएगा हमारा। इतना कर लिया आपने। अब ये वैल्यूज आपको यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देना है, तो हम क्या करेंगे, अगला स्टेप क्या है, हम यहाँ पर पुटिंग, इसको दिख जाएगा लो, putting putting these values these values in equation in equation किसमें, सेकंड में, इन इक्वेशन सेकंड में तो रखेंगे इस इक्वेशंस को हम, तो रख दीजिए, देखते हैं फिर क्या आता है। तो रखिए, इसमें रखिए, यू इसकी जगह पे ये रखेंगे तो हमारा आएगा क्या, You to x बटे में हमारा ए स्क्वायर के स्क्वायर टी घात चार, ठीक है। और फिर अगला है हमारा वी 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 हो गया, फिर हमारा है के टी जे है, ये देखो वी के टी हो गया, और बी के टी जी रख दिया हमने, के टी स्क्वायर भी है साथ में, है ना। फिर है टू वाई और बटे में जी पूरा रख दिया, बटे में हमारा क्या है वी स्क्वायर है, क्या है बटे में वी स्क्वायर है, ठीक है। बट अब अगला चलेंगे, फिर क्या है डब्लू, और इसकी वैल्यू हमने जे निकाली है, तो डब्लू के टी स्क्वायर टू जेड बटे में हमारी क्या हो जाएगा सी स्क्वायर हो जाएगा। तो हमने जे रख दी। अब हमें पूरा इसकी डेल एफ डेल टी की, तो जिसकी जे निकाली हमने क्या माइनस का फोर एक्स स्क्वायर बटे में ए स्क्वायर, फिर हमारा के स्क्वायर टी घात पाँच, ठीक है, टी घात पाँच हो गया। फिर हमारा प्लस प्लस टू के टी और फिर हमारा है वाई बटे वी का स्क्वायर, फिर है हमारा जेड बटे सी का स्क्वायर बराबर में हमारा जीरो, ठीक है। इतना तक इतने स्टेप आपको क्लियर हुए कि नहीं हुए? चलिए इसको देख दिख नहीं रहा होगा आपको, लोगों को देख लीजिए एक बार, ठीक है। तो इतने स्टेप आपको क्लियर हुए, कहीं कोई डाउट नहीं है ना। चलिए इसके आगे हमें बढ़ना है। इसके आगे बढ़ने के लिए हम क्या करेंगे, अब देखिए अगला स्टेप आपका क्या, बस आपको स्टेप क्लियर करना है। देखिए <clears throat> अगला स्टेप आपको ये करना है, जिस वाले में यू है या वी है या फिर डब्लू है, तो उसमें जो एक्स्ट्रा पद है उसका आपको कॉमन करना है। एक्स्ट्रा पद आपको कितना है ये देखना है, यदि मैं इसको देखूं तो इतना है जी, है कि नहीं है, इसका कॉमन करना है। और देख लीजिए किस किस में एक्स है, एक्स एक्स वाले पद में करना है, एक्स इस वाले पद में है और एक्स हमारा इस वाले पद में है, तो इन्हीं दोनों को अलग करना है अपन को, इन दोनों को इनको। अब देख लीजिए वाई वाला, देखिए इसको कॉमन हम इसमें से पूरा करेंगे। देख लीजिए वाई किस किस में, एक वाई इसमें है और एक वाई इसमें है, तो हमारा एक जे पद है इसके लिए और एक जे है, <coughs> सॉरी। अब देख लीजिए जेड कौन कौन सा वाला, एक जेड वाला जे, एक जेड वाला जे है, तो यानी कि एक अपन को जे लेना है और फिर जे ले लेना है। तो इस प्रकार से आपके दो दो के जोड़ी बन गए हैं ना। तो अब यहाँ पर देखिए थोड़ा यहाँ से लॉजिक लगाना है, इसमें कॉमन क्या, आपको यू को हमेशा अकेला रखना है। चाहे तो पहले आप ऐसे लिख दिया करें, सबसे पहले आप यू लिख दिया करें, तो यू आपको बाकी जो बताओ उसको कॉमन करना है। कॉमन करेंगे और किसके सापेक्ष करेंगे, इस वाले टर्म के सापेक्ष। अब जब टू एक्स कॉमन कर लेंगे आप तो यहाँ क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ टू कॉमन निकल गया यहाँ से और एक्स यहाँ से निकल गया तो टू एक्स बचा, तो यानी ऊपर आपका क्या बचा, यहाँ से टू एक्स बचा, कर लिया कॉमन। अब नीचे क्या बनेगा वो देख लीजिए, ए स्क्वायर है, के स्क्वायर है, यहाँ टी घात कितनी है पाँच है और यहाँ कितना है टी घात चार है। जब आपका इतना जे निकल गया, ए स्क्वायर के स्क्वायर तो निकल चुका है, यहाँ सिर्फ क्या बचेगा अब टी बचेगा, यानी यहाँ क्या बचेगा सिर्फ और सिर्फ टी बचेगा। और बाहर हमारा क्या हो गया टू एक्स, फिर यहाँ से ए स्क्वायर के स्क्वायर टी घात चार, ठीक है जी। हमने क्या कर लिया कॉमन जी कर लिया। अब जैसा हमने यहाँ रूल लगाया वैसे ही हम बी के लिए लगाएंगे, ठीक है।
तो देखिए बी को भी हमें ऐसे रख दिया। अब जो एक्स्ट्रा पद है जैसे इससे और इससे कंपेयरिंग कराएंगे वाई के सापेक्ष, तो यहाँ से देखिए के टी है, यहाँ पर क्या है के टी है, क्या है यहाँ पर के टी, और यहाँ पर के थे, के, के निकल गया तो के नहीं बचेगा, ठीक है। और देखो एक टी निकल गया यहाँ से, टी इसका चला गया, तो यहाँ पर क्या बचा हमारा प्लस, प्लस यहाँ पर क्या बचा, देखो वाई भी हमने कॉमन करना है तो वाई चला गया यहाँ से, सिर्फ और सिर्फ एक वाई बचा, क्या बचा टू भी निकल गया, तो यहाँ क्या बचा वाई बचा, सिर्फ और सिर्फ क्या बचा वाई। अब चूंकि यहाँ पर टी स्क्वायर कॉमन कर रहा है, इसमें एक ही टी था तो वो टी कहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ डिवीजन में पहुँच जाएगा। किस में पहुँच जाएगा, डिवीजन में। तो कॉमन करना तो आपको आता है ना, ठीक है। तो हम क्या करेंगे के टी स्क्वायर यहाँ पर टी टू वाई बटे में हमारा क्या था हमारा बी स्क्वायर, बी इसमें है, बी स्क्वायर इससे निकल गया तो हमारा बचा बी स्क्वायर, इतना आ गया। अब इसी प्रकार से जेड के लिए नियम फॉलो करिए, है ना। तो इसमें हमारा हमने डब्लू लिखा प्लस हमने चूंकि ये सेम टू सेम है तो जेड अपॉन क्या आ जाएगा इसमें टी आ, जेड अपॉन टी आ जाएगा। और इसमें जो पद है बाहरी वो क्या है हमारे टू के, टू के, फिर हमारा टी स्क्वायर, फिर हमारा नीचे सी स्क्वायर, और फिर हम साथ में क्या कर रहे हैं जेड भी कॉमन कर रहे हैं, बराबर में क्या हो जाएगा जीरो। इतना स्टेप आपको समझ गया जी, सब में करना है, इस टाइप, टाइप के जो न्यूमेरिकल रहेंगे ना सभी में करना है, ठीक है। अब आपको देखिए ये तो आपके जीरो हो नहीं सकती है। अब देखिए आपको इन पूरे क्वेश्चंस को सेटिस्फाई करना है तो आपको इस पूरे को जीरो करना होगा, और पूरा जीरो कब होगा, या तो जी मतलब इन तीनों को जीरो होना पड़ेगा तभी तो होगा जीरो, क्योंकि एक्स तो हो नहीं सकता, अकेला एक्स जीरो हो ही नहीं सकता, है ना, है कि नहीं, ना वाई होगा ना जेड होगा। इस वजह से देखेंगे तो चूंकि यदि आप अकेला एक्स और जेड या जे कर दें अकेला तो देखो पूरा ये जीरो हो जाएगा, फिर इक्वेशन ही नहीं अपनी बनेगी। इस वजह से किसको जीरो करना है आपको, वैसे रूल समझ लीजिए जैसे हम बता रहे स्टेप में, तो आपको जीरो किसको करना पड़ेगा, इन तीनों को। तो वहाँ पर थोड़ी भाषा लिखना है, equation second is satisfy, satisfied, तभी स्टेप जो सेटिस्फाई करेगी if we take, if we take, जब हम लेंगे, क्या लेंगे, जब यानी कि हम इनको जीरो करें, यानी क्या u माइनस टू एक्स बटे टी ये जीरो हो जाए, है ना, और v प्लस क्या y बटे टी बराबर जीरो ये हो जाए, और w बराबर यानी w plus z upon T बराबर में आपका जीरो हो जाए। तो एक तरीके से अपन को सवाल यहाँ से मिलता था, है ना। चूँकि पहले आप ये इक्वेशंस कर रहे हैं तो इसमें क्या है, आपको इक्वेशंस मिली, तो आपने इस इक्वेशन का कैसे यूज किया, आपने इस इक्वेशन से आपने यू वी डब्ल्यू के मान निकाल लिए, है कि नहीं है। लेकिन आपको जो न्यूमेरिकल करते आए हैं उसमें यू वी डब्ल्यू के मान दिए रहते थे, बाकी प्रोसेस आपको जो करना है आप करवा लेंगे, क्योंकि हमें तो यू पता चल गया, बी पता चल गया, डब्ल्यू, अब जो भी कुछ पूछे वो तो हम कर ही देंगे अब, है ना, इतने तो हम हैं होशियार। चलिए तो इसको हम थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेंगे, यू वी फॉर्म में लिख लेंगे टू एक्स टी, इसी प्रकार से वी बराबर वाई बटे टी माइनस का, और यहाँ डब्लू बराबर माइनस का जेड अपॉन टी, ठीक है, इतना कर लेंगे। अब आपको क्या चेक करना है इसमें वो देख लीजिए, पॉसिबिलिटी चेक करनी है तो पॉसिबिलिटी के लिए आपने रूल सब पे पढ़ी है ना। देखो जी यू वी डब्ल्यू की बिल्कुल नया सवाल बन गया, तो इसका आप क्या कर सकते हैं, इसका डिफ्रेंसिएशन कर दीजिए, डेल यू डेल एक्स, तो जी क्या बनेगा आपका एक्स है का तो वो हो जाएगा टू बटे टी भर बचेगा। यहाँ से करिए तो v बराबर यहाँ से क्या बचेगा one y one upon T बचेगा, y का वन हो जाएगा, डेल यू डेल वाई, ठीक है, इस प्रकार से। यहाँ पर डेल डब्लू डेल जेड बराबर में क्या हो जाएगा माइनस वन अपॉन टी। और इक्वेशन ऑफ दी यहाँ पर लिख लीजिए, सेंस चूंकि the equation, the equation of continuity, continuity for fluid is possible, ठीक है, पॉसिबल, पॉसिबिलिटी के लिए क्या होती है, वो होती है del U del X plus del V del Y plus del W del Z. इन सब की वैल्यू रख दीजिए, टू बटे T minus one upon T one upon T, दो दोनों जुड़ जाएंगे और इससे कट जाएंगे, बराबर में जीरो, जीरो आ गया। तो हम कह सकते हैं हेंस अतः the fluid, the fluid is possible, the fluid is possible, possible. तो कोई दिक्कत तो ही नहीं है। और इसमें क्या पूछा था इस न्यूमेरिकल में, देखिए, और इस न्यूमेरिकल में हमें पूछा गया था, समझिए क्या, possible boundary surface of a liquid, बस इतना ही हमें लगता पूछा गया था। तो देखो हमने ये जो एक क्वेश्चन जो है कर दिया था, चूँकि इसने सिर्फ और सिर्फ इतना ही पूछा था कि ये पॉसिबल है अथवा नहीं है, तो इस प्रकार से ये हमारा पॉसिबल हो जाएगा। क्वेश्चन में कोई दिक्कत तो ही नहीं होगी आपको। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, उसको समझ लेंगे हम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन समझिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी। इस क्वेश्चन को मैंने लगा दिया था क्योंकि ये क्वेश्चन भी हमारा सेम वैसे ही है, वैसे ही करना है। क्या कह रहा है, सो डेट हमें क्या करना है, सिद्ध करना है कि जो इक्वेशन कैसी है, पॉसिबल है फॉर द बाउंड्री कंडीशन इसमें। और हमें फाइंड भी करना है एन ए, क्या expression for the normal velocity, यानी हमें फाइंड करनी है नॉर्मल वेलोसिटी। अच्छा सवाल है, देखेंगे।
पहला काम है आपको ये जो इक्वेशन है उसको एफ के तौर पर बनाना। तो चूँकि हमने पहले बनाने का ध्यान नहीं दिया, कोई बात नहीं, हमने यहाँ बना लिया फिर बाद में, ठीक है। इक्वेशन जो जानते हैं तो वो हमने इक्वेशन फर्स्ट कह दिया, ठीक है। गिवन डेट हमें दिया गया है क्या, ये वाला, इसको हमने एफ के बराबर कह दिया, ठीक है। अब चूंकि एफ हमने यहाँ पर एक्स वाई जेड और टी नहीं लिख पाया तो हमने यहाँ बता दिया कि एफ यदि हम लिख भी ना पाए तो समझ जाइएगा कि एक्स वाई जेड टी का फंक्शन एफ हमारा होता है। वो तो इक्वेशंस में भी आपको पता चल रहा है, एक्स वाई सब कुछ इसमें दिया गया है ना। तो पहला काम क्या है, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे एक्स के सापेक्ष, वाई के सापेक्ष, जेड के सापेक्ष एंड टी के सापेक्ष कर दिया हमने, ठीक है। एक्स करेंगे टू एक्स, बाकी कांस्टेंट, फिर इसमें वाई के सापेक्ष करेंगे, बाकी सब कांस्टेंट। इसी प्रकार से चूंकि इसमें जेड कहीं दिखा नहीं रहा तो डेल एफ डेल जेड का मान जीरो हो जाएगा, ठीक है। और टी के सापेक्ष करेंगे तो, तो क्या होगा यहाँ पर, इसका करेंगे तो हमारा हो जाएगा टू टेन टी, फिर हमारा टेन का क्या होता है सेक स्क्वायर टी हो जाएगा। इसी प्रकार से ये कांस्टेंट इसका करेंगे तो जी आ जाएगा, ठीक है। इतना आप क्लियर, इतना कोई दिक्कत नहीं है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब put these values in first में, ये जो वैल्यूज आई हम क्या करेंगे उस फर्स्ट में रख देंगे, ठीक है। रखा तो हमारा जी आ गया। अब हमारा तरीका क्या कहता है, अब आपका तरीका क्या है कि आपको क्या करना है, जो यू यू वाले हैं मतलब एक्स एक्स वाले पद देख लेना। देखो एक जे है एक जे है, तो इसमें आपको you plus लिख लेना और बाकी कॉमन कर लेना। कॉमन करेंगे देखो ये पूरा निकल जाएगा, ये एक एक्स बार बचेगा, यानी आपका इक्वेशन इस प्रकार से आएगी। देखो कॉमन करने के पश्चात आपने इस प्रकार से आना है इस इक्वेशन को, ठीक है। इसी प्रकार से बी के लिए क्या, क्योंकि जो डब्लू वाला वो जीरो हो जाएगा तो अपना आ गया जी। अब इसको मतलब इसका देखो कॉमन करने वाला पद हम जो है लिखना भूल गए तो यहाँ से हम लिख लेंगे, ठीक है, माफ़ी चाहते हैं। देखो यहाँ से आपको कॉमन किया था हमने क्या, two y v square cot square t, तो इसको इतना जो और लिख देंगे इसके गुणांक में, ठीक है। तो चूँकि हम लिखना भूल गए, यहाँ पर लिख लीजिएगा आप लोग क्या, टू वाई बटे में b square cot square t, ठीक है जी, आपने कॉमन कर लिया था, ठीक है। अब इसको जीरो करने के लिए आपको ये जीरो करना पड़ेगा, ये जीरो जीरो कर लिया तो यहाँ से आपको यहाँ से डिफ्रेंसिएशन किया तो एक्स का वन हो जाएगा, तो आपने ये कर लिया और ये कर लिया। तो पहले तो पॉसिबिलिटी दिखाना है, तो ये सूत्र होता है, इसमें आपने पॉसिबिलिटी तुरंत चेक कर दी है। तो यहाँ सामने कह दिया क्वेश्चन फर्स्ट इसके क्या है, पॉसिबल फॉर्म में और बाउंड्री सरफेस। क्वेश्चन अच्छा है, समझ लीजिएगा, बाकी कुछ नहीं है क्वेश्चंस में, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर, अब हमें निकालना था नॉर्मल वेलोसिटी, तो हमने डेल एफ डेल टी निकाल कर लाए हैं, तो हमने वो वैल्यू यहाँ सब्सिट्यूट कर दी है, ठीक है। अब हमारा था डेल एफ की बेसिस इसकी वैल्यू निकालनी थी, तो आप जानते हैं डेल एफ का जस्ट हमने स्टार्टिंग में वीडियो के बताया था क्या होती है, डेल एफ बराबर ये इस प्रकार से सूत्र होता है, तो डेल इसकी वैल्यू निकाल ली आपने, इसकी निकाल ली, इसकी निकाल ली, दोनों वैल्यू जिसमें रख दी, फिर इसका मॉडुलस वैल्यू निकाल लीजिए तो वर्गमूल स्क्वायर हो जाएगा। इस प्रकार से इसकी मॉडुलस वैल्यू हमने यहाँ पर सब्सिट्यूट कर दी। ये अंडर रूट चूंकि होता है फॉर्मूले में मॉडुलस वैल्यू, तो अंडर रूट लगा दिया जी, हो गया, ठीक है। जो कि जो मॉडुलस वैल्यू ये आपका फॉर्मूला जी होता है, देखो हम बता दें मॉड जैसे आपका मॉड जेड का आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा तो x square plus y square, ठीक है, पे पावर एक बटे दो, यानी वर्गमूल होता है इसका, ठीक है। जहाँ पर जेड जो होता है वो होता है एक्स प्लस आई वाई, यही तो होता था जी, मॉडुलस निकालते थे, लेकिन यहाँ पर आई जी है तो आई जी के लिए आपका वैसा बनता जी, आपने कॉम्प्लेक्स में पढ़ा होगा इस प्रकार से, है ना। तो अब आपको इसका सिंप्लीफिकेशन कराना और कुछ नहीं, देखो इसका एलसीएम ले लिया हमने, जी आ गया, एलसीएम आया तो जी इतना कर लिया, टू कॉमन कर लिया इतना आ गया, और बाकी हमने इसमें भी एलसीएम लिया, और ये जो इसका वर्गमूल हम निकालेंगे तो हमारा कितना आएगा, two upon a square b. बाकी समझिए आप आसानी से समझ जाएंगे, कैलकुलेशन बेस्ड है, बाकी कुछ नहीं है। तो ये हमारी क्या निकल के आ गई, नॉर्मल वेलोसिटी निकल के आ गई। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अगला क्या कहता है, समझेंगे हम, देखते हैं, ठीक है। तो वो क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे, देखते हैं, खोज लें पहले हम क्वेश्चन नंबर एट कहाँ गया। ये भी क्वेश्चन हमारा वैसे ही है जैसे हमने अभी प्रीवियस ये वाला क्वेश्चन नंबर सेवन किया। देखिए क्या कहता है, आपकी ये क्वेश्चन दी गई है, एफ वन एफ टू जो टी के फंक्शन है, ठीक है, मतलब ये वो कह रहा है पॉसिबिलिटी चेक करनी है। जब ये पॉसिबल, उसने कह दिया कि ये पॉसिबल है, पॉसिबल है तो वो कंडीशन आपको फॉलो कराना है, तो वो कह रहा है इसका रेस्ट्रिक्शन निकालना है, रेस्ट्रिक्शन निकालना है यानी कर्व निकालना है आपको, ठीक है, यानी कंडीशन के फॉर्म में निकालना है। इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले एफ के बराबर ले लेंगे, एक क्वेश्चन फर्स्ट कह देंगे, कंडीशन आप जानते हैं, दो ले लिया, दो रख दिया। अब इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे एक्स के सापेक्ष से एफ का, तो टू एक्स हो जाएगा, रख दिया, एफ वन ऑफ टी लिख दिया। फिर इसका वाई के सापेक्ष करेंगे तो इसी का होगा, तो टू वाई वी स्क्वायर, ये सभी कांस्टेंट हो जाएंगे, ये आ गया। इसी प्रकार से हमने जेड के सापेक्ष किया तो जेड का हो जाए, जेड स्क्वायर का टू जेड हो जाएगा, बाकी सब कांस्टेंट, बाकी सब कट जाएंगे। अब हमें टी के सापेक्ष करना है, तो टी के सापेक्ष की जो ये तो अपना टी है नहीं है, तो इसको कांस्टेंट मान के चलेंगे और एफ, एफ वन डैश क्या कर देंगे, डैश कर देंगे, इसका डैश मतलब कर देंगे और इसका तो जी आ गई है, जिसका भी वैल्यू हमने कहाँ रख देना है, इस इक्वेशन टू में रख देना है, ठीक है। रखी तो हमारी जी आ गई है। अब हमने क्या किया, हमने फिर वही देखना है कि आपका देखना है यू वाला मतलब जो एक्स वाला कौन कौन सा पद है, तो एक आपका जे है और एक जे है, तो आपको पूरा जे इतना पद जो है कॉमन करना है। देखो कॉमन करेंगे टू एक्स ए स्क्वायर, तो हमने two a x square common किया, एफ वन टी कॉमन किया, तो यहाँ बचा सिर्फ और सिर्फ यू। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर, तो एक एक्स बचेगा, जी वाला बच जाएगा, ठीक है। अब चूंकि यहाँ पर टू तो इसमें था नहीं, तो टू कहाँ पहुँचेगा, डिवीजन में, और एफ वन ऑफ टी भी डिवीजन में, ऐसे सब कर लिए हमने, ठीक है। अब हमने क्या करना है, जीरो करने के लिए इनको क्या होना पड़ेगा, इन, इन सबको जीरो होना पड़ेगा, ठीक है। तो जीरो होने के लिए हमने दिखा दिया जी सबको क्या होंगे हमारे, जीरो होंगे। जब जीरो होंगे तो हमें डिफ्रेंसिएशन ये करना पड़ेगा, तो डिफ्रेंसिएशन हमने इस प्रकार से कर दिया, क्योंकि एक्स बार का होगा बाकी का नहीं होगा, तो ये इसका हो जाएगा वन। इस प्रकार से इनका निकाल लिया। इक्वेशन ऑफ क्वांटिटी आप जानते हैं तो रख दिया हमने, रख दिया। अब आप जानते हैं इसका ऑन इंटीग्रेशन करनी, तो ये तो हमारा जीरो में चला जाए, कोई दिक्कत नहीं। इसका होगा देख सकते हैं डिफ्रेंसिएशन और ये रेखा, आप जानते हैं यदि हम किसी चीज़ का कर जैसे डी एक्स बटे एक्स, मतलब जी एक्स डी एक्स का मतलब क्या होता है, यहाँ पर एक्स डैश, और जी हमारा क्या है एक्स, मतलब ये डिफरेंशिएशन है किसका, एक्स के सापेक्ष, तो ये हमारा इसका चला जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, लॉग हो जाएगा, ये लॉग हो जाएगा, ये लॉग, मतलब ये हो जाएंगे। और इसमें कांस्टेंट ले लिए लॉग सी, इसमें प्रॉपर्टी लगा दी एम इंटू एन की, तो हमारा कर्व की जो कंडीशंस थी वो निकल कर आ चुकी है। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर एट। आइए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं कैसा है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, बहुत अच्छा न्यूमेरिकल है, ठीक है, समझिएगा कैसे। So that all, all necessary and sufficient conditions can be satisfy by a velocity potential of the form, मतलब फॉर्म ऑफ किसमें है, फाई ऑफ इसमें, मतलब हमें पोटेंशियल वेलोसिटी के टर्म में अब एक क्वेश्चन दी गई है, ठीक है। आगे देखिए आगे क्या कहता है, and the boundary surface of the form इतने में दी गई है, मतलब फाई भी दिया है और ये भी दिया गया है, ठीक है। आगे है where x of t is a given function of time, मतलब टाइम का है और ये रिप्रेजेंट करता है, मतलब x of t alpha beta A B C या सुइटेबल फंक्शन से ऑफ the time के सापेक्ष ये, ठीक है। तो इसके लिए हमारे क्या होता है, देखिए फाई आपका दिया गया है, क्या दिया गया फाई, तो इसका जो है आपको जो है एक नेचुरल।